नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूं आपकी वही अंजलि। वापस लौट आया है हवाओं का रुख मोड़ने वाला, दिल में फिर उतर रहा है दिल तोड़ने वाला। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। सबसे पहले आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी बधाई हो। तो चलिए शुरू करते हैं। कई जीत बाकी है, कई हार बाकी है, अभी तो जिंदगी का सार बाकी है। यहाँ से चले हैं नई मंजिल के लिए, ये तो एक पन्ना था, अभी तो पूरी किताब बाकी है। बेहतर से बेहतर की तलाश करो, मिल जाए नदी तो समंदर की तलाश करो। टूट जाता है शीशा पत्थर की चोट से, टूट जाए पत्थर ऐसा शीशा तलाश करो। अरे आप भी कुछ अलग करके दिखाइए, किसी की कॉपी मत करिए, करिए तो कुछ नया करिए ताकि सुर्खियों में बातें केवल आपकी ही हो। सफर में मुसीबत आए तो हिम्मत बढ़ जाती है, कोई रास्ता रोके तो जुर्रत बढ़ जाती है। अगर बिकने का इरादा हो तो कम हो जाते हैं दाम अक्सर, ना बिकने की ठान ली हो तो कीमत बढ़ जाती है। इसलिए आप भी ठान लो कि आपको अपना लक्ष्य हासिल करना ही करना है, फिर आपको दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती आगे बढ़ने में। ईश्वर का दिया कभी अल्प नहीं होता, जो टूट जाए वो संकल्प नहीं होता। हार को लक्ष्य से दूर ही रखना मेरे दोस्त, क्योंकि जीत का कोई विकल्प नहीं होता। भगवान की नजर में वो इंसान बड़ा नहीं जो करोड़ों रुपए कमाता है, बल्कि वो इंसान सबसे बड़ा है उनकी नजर में जो करोड़ों का दिल जीतता है। आप भी सभी को खुश कीजिए, इससे भगवान की प्रसन्नता आपको मिलेगी। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है लकी नंबर रहेगा नंबर छः और जो लकी कलर है भाग्यशाली रंग, वो आज के लिए रेड यानी कि लाल रंग बना रहा है। सितारे कहते हैं कि खुद के द्वारा खुद पर ही डाले गए बंधनों से आज़ाद होने की कोशिश कीजिएगा। सीमित दायरे में रहकर आप अपनी पूरी क्षमता का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं। ऐसी स्थिति आपके बारे में औरों द्वारा बोली गई बातों की वजह से बनी हुई है, इसीलिए इन्हें वास्तविक समझने की गलती मत कीजिएगा। आप जो हैं आप अच्छे से जानते हैं, अपनी असलियत जो है, अपनी असली पहचान जो है उसको जो है आप बाहर निकालिए, फिर आपके लिए सब कुछ आसान होता जाएगा, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। साथ में आज मानसिक अस्थिरता के शिकार होकर अहम मामले में आज गलत फैसला भी आप में से कुछ लोग कर सकते हैं, इसीलिए आपको सबसे पहले दिमाग के जो है बिल्कुल फिट एंड फाइन रहना होगा। दिमाग को तरोताज़ा रखें तभी कोई फैसला लीजिएगा।
दिन आपका उन्नति कारक ही रहेगा, चिंता मत करें। आपकी प्रतिभा और योग्यता के अनुरूप आपको अपने कार्यों के जो रिजल्ट हैं वो उचित ही मिल पाएंगे। कामकाज और करियर को महत्व देंगे, लेकिन पहली प्राथमिकता आपके परिवार की ही रहेगी। प्राथमिकता आपको देनी भी चाहिए, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। संतान के विवाह को लेकर आज कुछ प्लानिंग्स और गतिविधियां भी होती रहेंगी। दोपहर के बाद का जो समय है, सितारे कहते हैं कि कुछ हानिकारक हो सकता है। मन में बेचैनी रहेगी। किसी भी दस्तावेज पर जो है सिग्नेचर करने से पहले आपको ज़रूर जांच पड़ताल और पढ़ लेना चाहिए। बच्चों का जो ज़िद्दी और अड़ियल रवैया है आपको चिंता में बहुत डालेगा। युवा वर्ग को जो है अपने लक्ष्य के प्रति ज़्यादा एकाग्र रहने की भी आवश्यकता है। इसी के साथ ही ग्रहों की स्थितियां ये कहती हैं कि जीवन में आगे बढ़ते समय आपको सबके प्रगति के साथ आप पर निर्भर लोगों को भी आगे ले जाना होगा। आपके नेतृत्व गुण की वजह से लोग आपके पास सलाह लेने के लिए आते रहेंगे। खुद के कामों को नज़रअंदाज करके औरों के काम करने पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा। खुद का भी ध्यान रखिए, जो आपका काम है वो भी कीजिए और दूसरों को भी मदद कीजिए। यानी कि आज के दिन यूँ कहें तो आप इन दोनों चीज़ों को बैलेंस कर सकते हैं और अगर आप बैलेंस करते हैं तो आपके लिए दिन बहुत ही बढ़िया रहेगा। आज आप अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी अंजाम भी देंगे, साथ ही आपकी अपनी हॉबी संबंधी कार्यों में भी रुचि बनी रहेगी। घर के बड़े बुजुर्गों का जो स्नेह है और आशीर्वाद है वो भी बना रहेगा। सामाजिक कल्याणकारी संस्था में आपके उत्तम योगदान की वजह से आपकी वाही वाही और प्रशंसा बनी रहेगी। लोग आपकी प्रशंसा करते थकेंगे नहीं आज। दूसरों के पारिवारिक मामलों में हस्तक्षेप करने और किसी भी प्रकार की आलोचना करने से आप खुद को मुसीबत में डाल सकते हैं, जो कि अच्छी बात नहीं है। पारिवारिक मामलों में भी आपको संजीदगी जो है और गंभीरता है उससे काम लेना होगा। वाहन पर आज कोई खर्चा हो सकता है, जैसे कि आपका कोई भी व्हीकल का व्हीकल का जो कोई पार्ट वगैरह है वो ख़राब हो सकता है या फिर टूट सकता है, तो उस पर आज खर्चा करना पड़ सकता है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर की। तो बिजनेस और करियर कहता है कि कार्यक्षेत्र में किसी भी अपरिचित इंसान से डील करते वक्त सावधानी ज़रूर बरतनी होगी, नहीं तो आप किसी साजिश या फिर षड्यंत्र का शिकार हो सकते हैं। इसलिए आपको बुद्धिमत्ता से, विवेक से जो है आपको हर तरीके के पहलू को देखकर ही आगे बढ़ना चाहिए। नौकरी में आज कई लोगों को हल्की फुल्की परेशानी देखने को मिल सकती है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा आप दिमाग लगाएंगे, थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो यकीन माने सब कुछ शांतिपूर्वक ढंग से होने लग जाएगा। इसमें कोई भी आपको प्रॉब्लम्स वगैरह नहीं झेलनी पड़ेंगी।
मानसिक तनाव का असर आज काम पर दिख सकता है, इसलिए जितना हो सके आपको बैलेंस बनाकर रखना होगा। साथ ही में आज कुछ नए व्यवसायिक अनुबंध प्राप्त हो सकते हैं आप में से कुछ लोगों को, जो कि आगे चलकर बहुत ही लाभदायक स्थितियां साबित हो सकते हैं। पार्टनरशिप से रिलेटेड कार्यों में किसी विषय पर आज विवाद या मतभेद की स्थितियां बन रही हैं। चल अचल संपत्ति में निवेश करने के लिए बहुत ही बढ़िया समय रह सकता है। ऑफिस में तबादला और किसी प्रकार के नुकसान होने का आज किसी प्रकार का डर आपके मन में बैठ जाएगा, जिसकी वजह से आप दिन भर इसी चीज़ के बारे में सोचते रह जाएंगे। काम से रिलेटेड रिस्क आज आपको सोच समझ कर ही लेना होगा। हो सके तो आज आप कहीं पर इन्वेस्ट ना करें, मेरी तो यही राय है कि आज आप इन्वेस्ट मत कीजिएगा। अगर आप थोड़े दिनों के बाद ग्रहों की स्थितियां जब बदलेंगी तब अगर आप करते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। इसी के साथ ही आज व्यवसायिक क्षेत्र में ज़्यादातर लाभ जो है वो जिनको मिल रहा है वो है होटल मैनेजमेंट वालों को। जिनका करियर है होटल मैनेजमेंट में उनको बहुत ही ज़्यादा लाभ देखने को मिल सकता है। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज की जो है लव लाइफ के बारे में। लव लाइफ कहती है कि पारिवारिक सुख शांति बनी रहेगी। प्रेम संबंधों का पारिवारिक जीवन पर जो है आज थोड़ा बहुत नेगेटिव असर देखने को भी मिल सकता है आपको। रिलेशनशिप से जुड़ी जो जिम्मेदारियां हैं वो बढ़ती नजर आएंगी। किसी भी प्रकार के फैसले में पति पत्नी एक दूसरे का साथ देंगे तो ज़्यादा अच्छे नतीजे देखने को मिल सकते हैं। इसी के साथ ही घर परिवार की ज़रूरतों को कंप्लीट करने के लिए शॉपिंग करनी पड़ सकती है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी आपके लिए, जिससे घर के सदस्यों के बीच खुशी भरा माहौल बना रहेगा और बच्चे भी बहुत खुश रहेंगे। आपकी किसी परेशानी में नज़दीकी मित्र की सहायता मिल सकती है और जिससे जो है सुलझा, जो सुलझ सकता है आपका जो मसला है किसी भी तरह का, कोई भी आपको प्रॉब्लम उसे नहीं होगी, सब कुछ ठीक होता नजर आएगा। देखा जाए तो लव लाइफ जो है बहुत ही बढ़िया रह रही है आज 80 टू 90 परसेंट। तो अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के हेल्थ लाइफ के बारे में। तो स्वास्थ्य कहता है कि आपकी व्यवस्थित दिनचर्या और खान पान की वजह से स्वास्थ्य बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। आपके व्यवहार में जो है पॉजिटिविटी देखने को मिल सकती है। सबको ऐसा लगेगा कि आपसे बातें करके मन बड़ा ही खुश हुआ है। किसी भी प्रकार का जो है आप बच्चों के प्रति थोड़ी लापरवाही मत बरतिएगा, वरना बच्चे जो हैं थोड़े बीमार हो सकते हैं। किसी भी तरह की लापरवाही बच्चों को आज थोड़ा उनकी सेहत को गिरावट में डाल सकती है, इसलिए उनकी सेहत का सबसे पहले ध्यान रखना होगा। स्पेशली जो है तली हुई और भुनी चीज़ें जो हैं बच्चों को मत खिलाइए। गर्दन और कंधों में कई लोगों को जकड़न जैसी चीज़ें हो सकती हैं। घर के बड़े बुजुर्गों के स्वास्थ्य से रिलेटेड परेशानियां हो सकती हैं। नियमित रूप से मेडिकल चेकअप करवाते रहिएगा और उनका ध्यान हमेशा रखिए। और हाँ, खुद भी मौसमी बीमारियों से सावधान रहिएगा। मोटे कपड़ों का जो है इस्तेमाल करें, ज़्यादा अच्छा रहने वाला है।
तो चलिए अंत में बात कर लेते हैं विशेष उपाय के बारे में। तो आज का जो विशेष उपाय कहता है कि आज आपको जो है सबसे पहले तो ओम नमः शिवाय का जाप करना चाहिए, जितना हो सके, जितना आप कर सके उतना ज़रूर करिए। साथ ही भगवान विष्णु के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का भी जाप ज़रूर कीजिएगा। इससे जो है आपको बहुत ही अच्छा फील होगा। और हाँ, तुलसी माता के मंत्रों का जाप करना और उनकी पूजा करना बिल्कुल भी मत भूलेगा, इससे आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें।